Dabangg 3 हिंदी movie समीक्षा। Dabangg 3 2019 की भारतीय हिंदी भाषा की action comedy film है, जो Prabhu Deva द्वारा निर्देशित और Salman Khan Films, Arbaaz Khan productions और Saffron broadcast and media limited द्वारा संयुक्त रूप से निर्मित है। Dabangg film श्रृंखला की तीसरी किस्त, यह Dabangg और Dabangg 2 का आधिकारिक सीक्वल है। film में Salman Khan, Sudeepa, Sonakshi Sinha, Saiee Manjrekar और Arbaaz Khan हैं। इसमें Pramod Khanna, Dimple Kapadia और महेश मांजरेकर भी सहायक भूमिकाओं में हैं। सलमान द्वारा लिखी गई यह कहानी भ्रष्ट पुलिसकर्मी चुलबुल पांडे की संघर्ष यात्रा पर आधारित है, जब उसकी मुलाकात एक बूढ़े गुंडे बाली सिंह से होती है, जिसकी सीधी नजर अतीत में चलते हुए उसकी याददाश्त को ताजा कर देती है, इस बात से अनजान कि यह वर्तमान और भविष्य को और अधिक प्रभावित कर सकता है। Dabangg 3 को दुनिया भर में 20 दिसंबर 2019 को प्री क्रिसमस सप्ताहांत पर हिंदी और तमिल, तेलुगु और कन्नड़ भाषाओं में डब किया गया था। कर्नाटक में कन्नड़ डब फिल्मों पर प्रतिबंध हटने के बाद यह कन्नड़ में रिलीज होने वाली पहली हिंदी film बन गई। film को आलोचकों से नकारात्मक समीक्षा मिली, जिन्होंने इसकी पटकथा, निर्देशन और लेखन की आलोचना की, लेकिन Salman Khan और Sudeepa के प्रदर्शन की प्रशंसा की। सीएए विरोध प्रदर्शन के कारण film का कलेक्शन और प्रभावित हुआ, जिससे यह फ्रेंचाइजी की सबसे कम कमाई करने वाली film बन गई। एक वीरतापूर्ण हरकत के साथ फिर से शुरू करते हुए कहानी Dabangg 2 से आगे बढ़ती है, जिसमें भ्रष्ट लेकिन बहुत चहेते पुलिस वाले एएसपी चुलबुल पांडे एक शादी में डकैती को रोकते हैं और गुंडों और उनके नेता गुल्लू को काले और नीले रंग में पीटते हैं। इसके बाद गुल्लू एक शादी के बैंड ट्रम्पेटर के रूप में अपनी पूर्व अंशकालिक नौकरी पर लौटने के लिए सहमत हो जाता है और चुलबुल पांडे को अपनी पत्नी रजो, भाई माखनचंद मक्खी पांडे, जो एक पुलिस अधिकारी भी है, और उसके बेटे के रोजमर्रा के जीवन से निपटते हुए देखा जाता है। उनके पिता प्रजापति पांडे रज्जो के साथ घर पर रहते हैं। मक्खी ज्यादातर समय एक शानदार जीवन शैली का आनंद लेती नजर आती है। एक दुर्भाग्यपूर्ण दिन एक निराश लड़की, जो शायद घायल थी, कहीं से भागकर जल्दी में मक्खी के स्टेशन पर पहुंचती है और मदद मांगती है। मक्खी अपने अपहरणकर्ताओं को दंडित करने की उम्मीद कर रही है, जिन्होंने उसे और अन्य लड़कियों को बेचने की कोशिश की थी। चुलबुल भी शामिल हो जाता है और हाथापाई के बाद भाई चिंता वालिया को गिरफ्तार कर लेते हैं, जो वेश्यावृत्ति रैकेट चलाती है।
पुलिस स्टेशन में चिंती से जबरन अपराध कबूल कराने की कोशिश करते समय चुलबुल एक वकील और कुछ गुंडों को रोकता है जो चिंती को रिहा करने आए थे। फिर भी वह अदालत के आदेश को फाड़ देता है और हताशा में गुंडों का नेता अपना वीडियो कॉल चालू रखता है, जबकि चुलबुल स्क्रीन पर मुस्कुराता है। कुछ मिनट बाद नेता बाली सिंह को वीडियो कॉल दिखाता है, जो चुलबुल को देखता है, जो बाली जाने के लिए फोन कैमरे में वापस देखता है। शब्दों से परे हैरान होकर वह अपने जवानी के दिनों को याद करता है, बाली के साथ अपने भाग्य को याद करता है। वर्षों पहले जब वह छोटा था, चुलबुल, जिसका असली नाम धाकड़ चंद पांडे है, को एक लड़की खुशी से प्यार हो गया, जिसे शुरू में मक्खी की संभावित दुल्हन के रूप में माना जा रहा था। जब उसने उसकी एक तस्वीर देखी मक्खी के हाथ में और अपनी मां नैनी देवी से कहा कि वह मक्खी के स्थान पर उपयुक्त रहेगा। कुछ दिनों बाद खुशी के मामा प्रभात और मामी जानकी धाकड़ और खुशी के बीच मैच के लिए सहमत हो गए और दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगे। उसी समय एक क्रूर और हिंसक गुंडे बाली की नज़र खुशी पर पड़ी और वह उसके साथ अपनी शादी की व्यवस्था करने लगा। हालांकि जब उसने धाकड़ को खुशी के साथ देखा तो उसने धाकड़ को लालच देकर उसकी आंखों के सामने ही खुशी और उसके परिवार को मारने का फैसला किया। प्रभात और जानकी दोनों मारे गए और खुशी को मरने के लिए चट्टान से फेंक दिया गया। नतीजतन हरिया और उसकी बेटी रजजो, जो खुशी की दोस्त थीं, बहुत प्रभावित हुए। हरिया ने शराब पीना शुरू कर दिया, जबकि धाकड़, जिसे बाली ने फंसाया था और मौत के लिए जेल में काफी समय बिताया था, को हमलावरों से बचाने के बाद कमिश्नर सतेंद्र सिंह ने अपने साथ ले लिया और खुशी की याद में खुद को चुलबुल नाम देते हुए एक चुस्त पुलिस वाले में बदल दिया। वर्तमान में चुलबुल ने इस पूरे प्रकरण को प्रजापति और रज्जो को बता दिया है और फैसला करता है कि उसके लिए बहुत कुछ हो चुका है और उसे इस अध्याय को हमेशा के लिए बंद करना होगा। इस बीच बाली द्वारा चुलबुल के खिलाफ होने के लिए आकर्षित मक्खी को गुमराह किया जाता है और एएसपी के पद पर पदोन्नत होने के बाद वह उसे लगभग थप्पड़ मार देता है। इस कार्रवाई के कारण उसे प्रजापति द्वारा घर से निर्वासित कर दिया गया और वह सक्रिय रूप से बाली के साथ हाथ मिलाता है। बाली, जो आगामी चुनावों में एक राजनेता और मंत्री बनने के लिए तैयार है, पैसे से भरा एक ट्रक लाने की योजना बना रहा है।
इस प्रकार वह परिवहन की सुविधा के लिए मक्खी और अपने सर्कल के कई अन्य पुलिस अधिकारियों को एक सामान्य स्थान पर स्थानांतरित कर देता है। चुलबुल ट्रक को रोकता है और पुलिस बल में बाली के साथियों को स्वयं बाली के विरुद्ध कर देता है। बदला लेने के लिए बाली ने चुलबुल के कई सहयोगियों का अपहरण करवा दिया और उन्हें बेरहमी से पीट पीट कर मार डाला, जब तक कि चुलबुल फिर से अंदर नहीं आया और उन सभी को मुक्त नहीं कर दिया। तब भी जब बाली मक्खी और कुछ विश्वसनीय साथियों के साथ भाग गया था। बाली को प्रतिकूल कार्रवाई के लिए लुभाने की कोशिश में चुलबुल ने गुल्लू की मदद से एक चाल चलकर मंत्री एस एस शर्मा और उनके बहनोई का अपहरण कर लिया और उनसे कबूलनामा लेने के लिए मजबूर किया, जिसे वायरल कर दिया गया। बाली ने इसे नोटिस किया और मक्खी उन्हें ढूंढने में उसकी मदद करता है क्योंकि वह ठिकाने को पहचान लेता है। वहां पहुंचने पर बाली शर्मा को मार देता है और उसके बहनोई को घायल कर देता है। जवाबी कार्रवाई में वह रज्जो और उसके बेटे पर हमला करने के लिए पहलवानों को भेजता है, लेकिन चुलबुल उन दोनों को बचाने के लिए समय पर पहुंच जाता है। कुछ समय बाद चुलबुल को प्रजापति का फोन आता है, जो उसे बताता है कि रज्जो घर नहीं पहुंची है। इस मामले में बाली के हाथ को भांपते हुए उसने एक खदान पर हमला किया जहां बाली ने रज्जो को और आश्चर्यजनक रूप से खुद मक्खी को बंधक बना रखा था। मक्खी हमेशा चुलबुल की तरफ था और यह बाली को भड़काने के लिए भाइयों द्वारा किया गया एक खेल था। एक गहन लड़ाई के बाद चुलबुल ने बाली को धातु की कील से ठोककर मार डाला। इसके बाद वह बाली को मलबे में दबा देते हैं।